नवस्कार आप दिख रहें नियूज 18 का डिजिटल प्लैटफॉर्म आपके साथ मैं हूँ शिप्रा जा हमारे समाज में सिख्षकों को भगवान से भी उपर का दर्जा दिया गया है हम उन्हें पूछते हैं, उन्हें आदर करते हैं, सम्मान करते हैं की सिख्षक ही हैं, जो हमारे समाज को गढ़ने का काम करते हैं लेकिन अगर कोई ऐसा सिख्षक जो ऐसी शिर्मशार करने वाली हरकत करें तो चर्चा होना वाजब है जहानाबाद के एक ऐसे सिख्षक से हम आपको मिलाने जा रहे हैं का वीडियो सोचल मीडिया पर दो दिन से वाइरल हो रहा है और इस वीडियो में ये सिख्षक एक महिला सिख्षक के साथ आपति जनक खालत में दिखाई दे रहा है क्या है पूरा मामला इस वीडियो में आपको बता दे हैं सोशल मीडिया में दो दिन से एक सिक्षक और एक महिला सिक्षका का आपत्ती जनक वीडियो तीजी से वायल हो रहा है इस वीडियो में बंद कमरे में सिक्षक को महिला टीचर के साथ इश्क फर्माते देखा जा रहा है दोनों पर प्यार का ऐसा बुखार चड़ा है कि गुरुजी खुद के मुबाईल से उस महिला सिक्षका के साथ इश्क फर्माने का वीडियो बना रहे है इस वीडियो में महिला सिक्षका ने वीडियो बनाने पर आपत्ती भी दर्श कराई लेकिन गुरु जी ने उसकी बात नहीं सुनी और उन पलों को यादगार के रूप में रखने के लिए वीडियो बनाने की बात कही भलेई वीडियो बनाने के पीछे गुरु जी की मनशा कुछ भी हो लेकिन ये वीडियो गुरु जी के लिए गले की फास बन गया है महिला के साथ आपतिजनक वीडियो कहा का है इसकी पुष्टी तो फिलहाल नहीं हो सकी है लेकिन आरोपी सिक्षक मिथलेश कुमार धनौती मद्ध विद्याले में काम करते हैं सिक्षक के मंद्र में गंदा काम करने वाले ऐसे सिक्षकों की करतूद से पूरा सिक्षा महिकमा शर्मसार है फिलहाल इस सिक्षक की बहाली भी संदे के घेरे में है इसकी जात चल रही है नाम नहीं बताने की शर्ट पर कुछ सिक्षकों ने दबी जुबान से बताया कि ये सिक्षक जहानाबाद प्रखन के सिक्षा अधिकारी का काफी चहेता हुआ करता था वो स्कूल इंस्पेक्शन में कई दफा सिक्षा पदाधिकारी के साथ भी आया जाया करता था जिस महिला के साथ वीडियो में वो नजर आ रहा है वो महिला कौन है फिलाल इसकी पहचान नहीं हो सकी है वो महिला सिक्षिका है या छात्रा इसकी भी पुष्टी अभी तक नहीं हुई है लेकिन जब से ये वीडियो वाइरल हुआ है तब से सिक्षा महकमे में हरकंप मचा ऐसे में उन सिक्षकों से अपील होगी कि ऐसी हरकत करने से बचें और क्योंकि जो सिक्षक हैं उनका एक अलग दर्जा है और समाज में लोग काफी सम्मान नजर से उन्हें देखते हैं अगर ऐसी हरकत वो करते हैं तो उनके लिए भी और सिक्षक समाज के लिए भी शर्मसार क किसाद.